Hello friends, Veefix India की यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ये जो वीडियो लेकर आया हूँ उसमें microscope के बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा। आज के रिपेयरिंग फील्ड में microscope ऐसा टूल है कि उसकी मैक्सिमम रिक्वायरमेंट रहती है, क्योंकि अभी जो पीसीबीज आती है उसमें बहुत ही माइक्रो एसएमडी कंपोनेंट्स रहते हैं, माइक्रो ट्रैक्स रहते हैं, तो उसको सही तरीके से ऑब्जर्व करने के लिए, प्रॉपर रिपेयरिंग करने के लिए microscope अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी रहता है। तो हमारे पास microscope की जो रेंज है उसमें से मैं आपको microscopes जो है उसका स्पेसिफिकेशन बताना चाहूँगा। ये TRINOCULAR microscope है जिसमें बहुत ही एडवांस फीचर है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आई पीस के द्वारा भी आप उसका विज़न लाइव देख सकते हैं, ये आई पीस के द्वारा। और इसमें डिजिटली सी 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 C C D भी लगाया हुआ है, जिससे कि आप ये स्क्रीन के ऊपर 10 इंच की स्क्रीन के ऊपर लाइव व्यू देख सकते हैं। और इसमें 0.7 से लेके 4.5x जूमिंग लेंस दिया हुआ है, जिसको आप यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। और यहाँ से लेंस को ऑब्जेक्ट के नज़दीक लेके जा सकते हैं और फोकस कर सकते हैं। सो, ये TRINOCULAR जो है वो बहुत ही एडवांस फीचर के साथ है। इसको मल्टीपर्पज़ली हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे लेबोरेटरी में यूज़ कर सकते हैं, स्कूल में यूज़ कर सकते हैं, स्टूडेंट्स इसको बहुत कंफर्टेबली यूज़ कर सकते हैं। और पीसीबी रिपेयरिंग के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि ये एक पीसीबी रखा हुआ है, उसका बहुत ही क्लियर व्यू यहाँ पे दिख रहा है। हर एक ट्रैक, हर एक कंपोनेंट और हर एक जो नंबर दिया हुआ है वो बहुत ही क्लियरली रीड हो रहा है। तो इसको अभी हम जूम इन जूम आउट करके ये मैंने जूम हाईएस्ट कर दिया और इसको फोकस यहाँ से कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये हाईएस्ट जूम पे बहुत ही जूम दिखा रहा है। जैसे ये एक छोटा सा रजिस्टर है वो भी पूरी स्क्रीन में जूम करके दिखा रहा है। सो ये जो microscope है TRINOCULAR microscope, बहुत ही एडवांस फीचर के साथ है। इसमें हम मेनू भी सेट कर सकते हैं, उसमें brightness, contrast, situation, colour control सारा कुछ दिया हुआ है। इमेज को मिरर भी कर सकते हैं। सो ये फीचर्स भी आप सब यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो भी ऑपरेशन है वो काफ़ी कंफर्टेबली हो सकेगा।